Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो आज मैं आपको बताऊंगा sainik school Rewa, जो मध्य प्रदेश का एक सरकारी sainik school है, उसमें क्या कट ऑफ आपकी रहेगी या लास्ट ईयर क्या कट ऑफ गई थी, और जो ये कट ऑफ सीरीज है क्यों जरूरी है। देखिए, जब sainik school का रिजल्ट आएगा, जब आप उसमें कट ऑफ वगैरह देखोगे, आपका स्कोर कार्ड निकल के आएगा, स्कोर कार्ड निकल के आएगा, और जब आप इस कट ऑफ से टैली करोगे तो अगर इसके आसपास है, मतलब प्लस माइनस फाइव नंबर है, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन पता चला आपके इस कट ऑफ से तीस नंबर कम है, तो फिर आप उम्मीद मत करना, अपनी नेक्स्ट ईयर की तैयारी में जुट जाना, या अपने नाइन्थ की तैयारी में जुट जाना, या प्राइवेट sainik school का झोला सिलवा लेना, उसके दो एक्स्ट्रा निक्कर बनवा लेना, छोटे बच्चे हैं हमारे, वही काम आएंगे, ठीक है। तो फिर आपको उसमें जुट जाना है, क्लियर। तो और जिन बच्चों की डेट ऑफ बर्थ एक अप्रैल दो हज़ार तेरह के बाद की हो तो वो नेक्स्ट ईयर की तैयारी में लग जाना, तो ये होना है, अंडरस्टूड। चलिए, तो चलिए मैं दिखाता हूं आपको, और टेंशन मत लो, एक ऐसी एकेडमी है जो आपको बिल्कुल आपका सिलेक्शन करा के देती है। बस आपको एक अप्रैल दो हज़ार तेरह के बाद की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, या आपका एक अप्रैल दो हज़ार दस के बाद की होनी चाहिए, ठीक है। ये डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए आपकी, तो आप हमारी एकेडमी से जुड़ सकते हैं, जो वहाँ पे आपको मिलती है सिलेक्शन की गारंटी। चलिए अब मैं देखता हूँ, आपको दिखाता हूँ रीवा कहाँ है, मध्य प्रदेश का एक सरकारी sainik school है। अब देखिए, जो लास्ट ईयर ये राउंड वन है, ये क्या है, क्लास सिक्स है, एक तो class six, this is round one, total चार राउंड आए थे, round one, round two, round three, round four, और फिर आई थी वेटिंग लिस्ट। वेटिंग लिस्ट में ज़्यादा कोई कट ऑफ नीचे नहीं जाती, राउंड वन टू थ्री फोर में ही चली जाती है जितनी जानी होती है। फिर मैं फिर तो मान के चलो एक एक नंबर की बात मानिए, तो home defence two sixty seven, OBC two fifty nine, two fifty S C, one eighty five S T और टू सिक्सटी सेवन आपका जनरल। दिस इज बॉयज, ये क्या है बॉयज। अब गर्ल्स में आ जाओ, टू थर्टी वन आपका डिफेंस, two fifty six, two thirty one, one seventy and two seventy two, ये है गर्ल्स कैटेगरी में अनरिजर्व में, ठीक है, ठीक। चलिए अब आते हैं अदर स्टेट से। उत्तर प्रदेश से दो सौ पैंसठ वाला बच्चा सेलेक्ट हुआ, उत्तर प्रदेश से डिफेंस two sixty three, two seventy four Uttar Pradesh से गर्ल्स। टोटल कितनी, देखो एक sainik school में कितनी वैकेंसी होती है, पांच होती है टोटल, पांच अदर स्टेट्स के लिए, गर्ल्स की बात कर रहा हूं मैं, और पांच होम स्टेट के, तो वन टू थ्री फोर और फाइव, पांचों भर गई, ठीक है। अब और ये होती है टोटल दस के आसपास होते हैं बॉयज, two seventy one, two two two, two fifty two, Bihar two seventy one, ठीक है भाई, टू सिक्सटी थ्री ऐसे हो गया उत्तर प्रदेश से डिफेंस two sixty three, two sixty five.
अब आते हैं राउंड टू में, दिस इज राउंड टू। तो राउंड टू में क्या है, 257, 254, 233, 258, 167 मध्य प्रदेश, ठीक है, एसटी कैटेगरी से और अदर स्टेट से आई, ये होम स्टेट की चल रही गर्ल्स, और 250, ठीक है, तो ये गई राउंड टू में। अब आते हैं अदर स्टेट से। देखिए अदर स्टेट से फिर क्या हुआ, मान के चले वहां से आ गया और उन्होंने जो पहली कट ऑफ लगा दी और ज्वाइन नहीं हुआ, पहली कट ऑफ लगा, देखो अब देखो आपने पहले देखा तो पहले पांचों में आई थी, लेकिन अब दो में आई, तो मतलब तीन ने ज्वाइन कर लिया, दो ने नहीं, तो दो की फिर से निकाल दिए, तभी राउंड टू बना। सिमिलरली बॉयज में तो ये बने ऐसे, कुछ ने ज्वाइन कर लिया कुछ ने नहीं, तो राउंड टू में फिर ये वैकेंसी आपकी निकल के आई, ठीक, ये वैकेंसी निकल के आई राउंड टू में। चलिए अब आते हैं, ये राउंड थ्री है। राउंड थ्री में देखो ज़्यादातर भर गया, डिफेंस में ये लग गई, बाकी की सीट ऑक्यूपाई हो गई, और ये होम स्टेट की है। अदर स्टेट्स में देखो ये आ गया निकल के, और ये आ गया निकल के, और फिर आपकी ये, तो लास्ट में आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश से 254, 254 और राउंड फोर और आता है, तो कुल मिला के 250 वाला फिर आपका मान के चलो कि सिलेक्शन हो जाता है, और होम स्टेट में भी 250 पे जाके आपकी बाजी रुक जाएगी। ये सारी चीजें हैं, ठीक है भाई, क्लियर समझ गए ना बात को। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, इस तरह से आपको चीज़ों का ध्यान रखना है, तब जाके आपका सरकारी sainik school में सीट लेना आसान नहीं है। कक्षा नौ की अगर मैं बात करूं तो कोई सीट नहीं थी कक्षा नौ में, 400 में से नंबर बनते हैं कक्षा नौ के लिए, 400 में से कट ऑफ लगते हैं, 350 का स्कोर एक सुरक्षित स्कोर है कक्षा नौ के लिए, तो इसको आपको ध्यान रखना है। Sainik School Rewa Madhya Pradesh में लास्ट ईयर कक्षा नौ की वैकेंसी नहीं थी, सो कोई भी इसमें कट ऑफ चार्ट नहीं है रेवा मध्य प्रदेश में। अंडरस्टूड। मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जिन बच्चों को नेक्स्ट ईयर की तैयारी में जुटे हुए हैं और अपने उनको अपनी सीट सरकारी sainik school में कंफर्म करनी है, तो आप हमारी एकेडमी में आ सकते हैं, हम आपको सरकारी sainik school में सीट कंफर्म करा के देंगे। और साथ में अगर मैं बात करूं तो ये लाइव क्लास के थ्रू भी आप तैयारी कर सकते हैं, लाइव क्लास के थ्रू इस नंबर पर कॉल करके आप लाइव क्लास के थ्रू तैयारी में जुट जाइए। और मेरा मानना ये अगर बच्चे घर पर सीरियस हैं या पेरेंट्स उनको समय दे सकते हैं तो लाइव क्लास में भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। बस बच्चों को सीरियस होना होगा, बच्चों को अच्छे से तैयारी करनी होगी लाइव क्लास के थ्रू। उम्मीद करता हूँ आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। और कट ऑफ का आपको बिल्कुल एकदम ट्रैकर से चलना है। साथ में बता दूँ आपका, अगर बच्चों का स्कोर 20-30 नंबर कम है ना, कट ऑफ से 40 नंबर कम है, तो फिर उनका कोई चांस नहीं होना, फिर उनको नेक्स्ट ईयर की तैयारी में जुट जाना चाहिए। Thank you students.